अब रख दे भाई माता हूं बैग रहें इसको पॉड़ा है यह जो है इसमें तुम्हारे चार छेद हैं एक दो तीन चार का है चोथा भई चोथा का है ठीक है दिखेगा दिखेगा जब पानी निकलेगा दिखेगा इसमें बहुत जादा आधा पानी वेस्ट होता है वहां से लो दूसरा बोडल लो कि ने आधा पान तो तुने वेस्ट कर दिया होली खेलियो मत तुम्हार निसाना बहुत कराब है अब वाज बारी हो जाएगा तो यह चाड है और इसमें हमने बढ़ दिया पानी इस इंपल जादू कि और यह साइंस इस पर लॉजिक ना लगे तो आप दरों लगा लगान अश्य हूं और श्याया क्याद बेधिक है तो सिम्पल रोस्य प्रीक मससे बात करें तो यह समेंसे चैथ है तो सिंपल लॉजिक कहता है सिंपल दिमार तुमारा है यह कहता है कि चार Dire 도 पानी तो निकलना चाहיד जो कब से गिर रहा है थोड़ा थोड़ा करके तो अब देने से इसको गिराई देते हैं कि गिना चालोगा पूरा पानी अच्छेट को कवर कर दिया है ले अब इतना तो आगों का दोका नहीं होगा कि अरे गजा चल ठीक है चल ले भाई ले तेरी पूरी कर देता हूं हुआ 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 है पास से ले बाई और कोई तरीका नहीं मिला मुझे हां फिर से बाद देख लो डकन तुमने खुला हुआ हाँ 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 मैं कुछ कर रहा हूं तो देख लो इता है डकन खोल वहां से उटके होगी है बस बंद कर पोचा मुझे लगाना पड़ेगा है अब यह क्यों हुआ इसके पीछे का लॉजिक समझो कि क्या होता है कि जैसे ही ढकन बंद का आज है मैडम टाइम नाम की चीज तो तो लोग समझते नहीं हो जली बैठो तो क्या हो इसमें एक्सपेरिमेंट की बास समझो कि इसके उपर जब प्रेशर था जब यह ढकन खुला रहता है तो अट्मोस्फेरिक प्रेशर अंदर से लगता है और बाहर का प्रेशर कम हो जाता है और बाहर लगत होता है तो आटमस्फेरिक प्रेशर जो ज्यादा होता है कि जो पानी की निकलने चाहिए तो निकलने ही नहीं देता तो यह तुम्हारा एटमस्फेरिक प्रेशर के वैसे होता है